नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी चैनल में दोस्तों कुम्भरासी के जात्कों को बताना चाहेंगे कि अगली सुभा भगवान सनिदेव आपका भागे बदलने वाले हैं आपके कर्मों का हिसाब करने वाले हैं जिनके कारण सनिदेव के भागे बदलने के कारण आपको बहुत बड़ी खुशकवरी प्राप्तु होने वाली हैं तथा आपके बैपार बैवसाय में भी आप उन्नति कर सकते हैं आप अपने दैनिक दिंचरिया में काफी ज़्यादा परिवर्तन कर सकते हैं तथा आपके जीवन में पैसो से लुड़ी जो भी तकलिफे हैं जो भी संकटें या समस्याएं हैं उन सभी से भगवान सनिदेव आपके जीवन में खुशियां लाने वाले हैं तथा जो लोग आपके कदर नहीं करते थे वो भी आपका भगवान सनिदेव के नसीब बदलने के कारण वे लोग भी आपके इज़्जत अब किया करेंगे और आपको काफी जादा सम्मान भी प्राप्त होगा आपको बताएंगे सारी जानकारी विष्टार से वीडियो को आखरी तक देख उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें तो मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि भगवान सनिदेव नयाय के देवता हैं जो कि हर एक मनुस्य के क कुवान सनिदेव की कृपा से पूरे कश्टों से पूरे समस्याओं से दुखों से चुटकारा प्राप्त होने वाला है और आप अगर कोई कारी करते हैं तुन में भी आपको सफलता प्राप्त होने वाली हैं अगर आप बैपारी बर्ग के जातक हैं बैपार करते हैं तो आ से आपके परिवार वाले आप पर गर्व मैसूस कर सकते हैं आपके उपर परिवारिज जिम्मेदारियां बढ़ेंगी ससुराल पक्षे की तरफ से आपको सुबसमाचार मिल सकता है आपको आने वाले समय का पूरा लावधी पूरा फायदा भी प्राप्त होगा तथा मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप अपने कर्जों से डूबे हुए हैं और अगर आप कर्जों में लीन हैं तो आपको इस दौनान अपने कर्जों से भी चुड़कारा प्राप्त हो सकती हैं आपको जीवन में राजनित्तिक के लोगों की भी समाज में और अच्छी आपको फायदमन्द सावित होंगी अधिकारियों से खास मामलू पर बातचीत होंगी आपके सोचे हुए सभी कार समय से पूरे होंगे जो युवा जौब की तलास में हैं उनकी अच्छी नगा नौकरी मिल सकती हैं आपके विजनस में तरक्की अवस्य होंगी आप एक शेतर में करोडों का धन भी प्राप्त कर सकते हैं आपके मंचाहि सोचे हुए कारे भी समय से पूरे होंगे और किसी कारी के लिए आप लोगों के मन में एक अलगछवी बना सकते हैं आपका मन किसी की बात को लेकर थोड़ा सा दुखी जरूर होगा परन्तु धन कमाने के न सकता होंगी आप अपने आसपास होने वाली घटनाओं को ध्यान रखें तथा सिक्चा के छेतर से जुड़े लोगों को भी किसी आत्राओं पर जाना पड़ सकता है आपको किसी प्रियमित्र से मुलाकात करने पड़ सकते हैं आपको कुछ नए अनुबव ही प्राप्त होंगे आपके बिगड़ी हुई किस्मत कभी भी चमक उठेंगी बैपारिवर्गे के लोगों की योजनाएं सफल होंगी संतान पक्चे से आपको सुक की फ्राप्ती हो सकती हैं जीवन की प्रेसानियां कम होंगी जीवन में कई बड़े चमतकार भी देखने को मिलेंगे आपके घर करने वालों का वेतन में भी बड़ोतरी हो सकती हैं तथा मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि कुम्भरासी के जातकों के जीवन में भगवान सनिदेव की किरपा से आपके सोचने समझने के साथ साथ निर्णे नेने की समता अच्छी होंगी आप आत्मिश्वास के साथ किसी काफ när येक अच्छे होंगे धन अंचल संपत्ति प्राप्ति होने में आर ही रुकाबटें दूर हो सकती हैं और किसी कारे में सगे समंध्यों को साथ में जोड़ना आपके ले काफिय जादा हो सकता हैं और प्रेम समंध्यों में भी आप काफिय संतुष्ट बने रहेंगे ब चीजों में अपने भागे को अजमाने का पसंद कर सकते हैं और महनत और लगन से अगर आप कारी को करते हैं तो भगवान सनिदेव आपको महा सनिदेव की ग Luck कोह से आपके जीवन में राजियोग का निर्मान होने जा रहा है जिनसे कि आपके सभी समस्याएं दूर होंगी आपके एक्चा सकती भी पूरी अवस्य होंगी बात बिवादों से भी दूर रहें आपको काफी लाब होने के संभावना है जीवन में हर काम को आप सोच समझ कर कर सकते हैं किसी कारी को लेकर अति उत्साहित भी हो सकते हैं संपत्ति के सौधे में भी आपको अच्छा लाव फ्राप्त होगा नौकरी के छित्र में आपको तरक्की मिलने के योग बन रहे हैं घरिलू बातब्रण भी आपका अच्छा बना रहेगा विदेश में आपके द्वारा अच्छा रहेगा आपके रुखे हुए काम भी पूरे हो सकते हैं और किसी साधी या सम्हारों में सामिल हो सकते हैं और पत्नी के वेज आपके समंध भी मद रहूंगे अपनों के सहीओक मिलने से आप सकती चाले मैसूस कर सकते हैं कारिशित्र में अच्छा परदर्शन कर सकते हैं आपको करियर में आगे बढ़ने के कुछ नए मौके भी प्राप्त होंगे आप बहबारी की उजनाओं को बना सकते हैं और अपने काम को फुरू कर सकते हैं आपको फैसले बदलने भी पड़ सकते हैं अन्य काम का असुन्तुलन कारी के अश्तितियों को बिगाड सकता है अधिकारियों के साथ कार्योभार में आपके अधिक्ता हो सकते हैं आपको अपने स्वाष्ट पर ध्यान रखने की विशेश जरूरत रहेंगी तथा आपके योग भी प्राप्त हो सकता है आप अपने जीवन साथी के साथ मिलकर धार्मिक कारे में सही योग दे सकते हैं समाज में आपका सम्मान बढ़ेगा आपके इज़त पत्परतिष्टा में अवस्य बढ़ोत्री होंगी आप काफी जादा सफलताओं को प्राप्त कर सकते हैं औ और आपके जीवन में जो भी बिगड़ेवी किस्मत है वो भी अशानक से चमक उठेंगी आपको कुछने अनुबभी प्राप्त होने का योग बन रहा है व्यपारिवर्ग के लोगों की योजनाएं सफल होंगी संतान पक्स से सुखों की प्राप्ती हो सकती हैं जीवन की प आत्मग वहतर प्राप्त होंगे कोई आपका निकट्म वैक्ति भी आपके तनाव को दूर कर सकता है दबी हुई समस्याओं को फिर से उभारने की कोशिस ना करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको मांसिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है हसी मदाक में कही गई बातों को लेकर किसी पर विश्चक या संधे करने से बचे रहने की कोशिस करें रिष्टेदारों से अचानक तोफ़ा मिल सकता है और आपको घर में चोटी मोटी परिसानिया चोटी मोटे जो भी आपके जीवन में तकलिफे हैं उनको दूर करने की ब संभावना हैं आपको अपने करियर में भी लाव के उसर मिल सकते हैं अचानक धन प्राप्ति के संभावना बन रही हैं आपकी लवलाइप पैतर होंगी स्वाहित समंदी प्रेसानियों से आपको चुटकारा प्राप्त होगा आप अपने जीवन साती के साथ कहीं गुमने औ नोबल भी आपका बढ़ सकता है परिवार के साथ मिलकर आप कुछ उचितकारी को कर सकते हैं और कुछ बड़ी बातें आपके सामने आ सकती हैं तथा कोट के चहरी से जुड़े मामलों को भी आप दूर कर सकते हैं और आपको अपने दिक्कतों समस्याओं को आसानी से दूर करने के मोके भी प्राप्त होंगे धन प्राप्ति का प्रवल्योग बन रहा है तथा आपके जीवन में आपको सफलता भी अवस्य प्राप्त होंगी भगवान सनिदेव की कृपा से आपको अच्छा खास लाव प्राप्त होने वाला है तथा आपके जीवन में अनुकूल और दोनों तरक्ती इस्तितियां देखने को प्राप्त हो सकती हैं आप कौफी जादा माला माल हो सकते हैं और आप किसी भी व्यक्ति की अच्छाई पर संदेह न करें आपका दिन आपके संदे यस्त के कारण थोड़ी सी प्रेसानियों वाला हो सकता है ऐसे में धैरे रखें किसी भी व्यक्ति की कोई भी मजबूरियों को गलत पैदा उठाने से बचें अन्य था आपको लेने के देने पड़ सकते हैं आप किसी बड़ी मुसीवतों में पड़ सकते हैं आप किसी ऐसी इस्तियों से घिर सकते हैं जो आपको मानसिक तनाव देने के साथ साथ आपके जीवन में भी आपको तकलिफ हैं देने पर विवस कर सकता है। आपका दिन बहतर बनें इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैम आता दिया वस्ति लिखें। आपका दिन सब हो मंगलकारी हो